नमस्कार दोस्तों, बिहार के एग्जाम और पेपर लीक का एक पुराना नाता रहा है। चाहे कोई भी एग्जाम हो, पेपर लीक का अफवाह उड़े या सच्चाई है, क्या कुछ होता है, लेकिन पेपर लीक की बात जरूर सामने आती है। अभी बिहार दरोगा का एग्जाम हुआ था जिसमें छात्र आरोप लगा रहे हैं कि पूरा पेपर लीक हो गया है, फर्स्ट शिफ्ट का भी और सेकंड शिफ्ट का भी। कुछ दिन पहले बिहार पुलिस का हुआ था, उसमें भी पेपर पूरी तरह से लीक था, इसके वजह से कैंसिल भी करना पड़ा। इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ पूर्व IPS Amitabh Das हैं। सबसे पहले सर स्वागत है।
जी धन्यवाद आपका।
सर, बिहार में जो भी एग्जाम होता है, पेपर लीक का जो मामला है सामने जरूर देखने को मिलता है। सर, अभी कुछ दिन पहले बिहार पुलिस का एग्जाम हुआ था, इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पद थे, उसका पेपर पूरे सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, जिसके कुछ दिन बाद ही उसको कैंसिल करना पड़ा। लेकिन उसके कुछ दिन बाद ही बिहार दरोगा का एग्जाम होता है और इसमें भी पेपर लीक हो जा रहा है। सर, छात्र, तमाम छात्र आरोप लगा रहे हैं कि पूरी तरह से दोनों शिफ्ट के पेपर वायरल हैं। क्या कुछ बोलिएगा सर?
अब क्या मैं बोलूं, तो बिहार का दुर्भाग्य है कि यहाँ मतलब एक नियति बन गई है, नियति बन गई है कि कोई भी परीक्षा हो तो पेपर लीक कर जाए।
हम्म।
पूरे हिंदुस्तान में बिहार का मजाक उड़ता है।
हम्म। हम्म।
अब देखिए, मैं दर्शकों को याद दिलाता हूँ, एक दो साल पहले की बात है। पिछले साल देखिए बीपीएससी ने परीक्षा ली, सड़सठवीं संयुक्त परीक्षा, है ना, आरा में उसका सेंटर था, वहां से पेपर लीक हुआ।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल
फिर उस, फिर उसी दिन बीपीएससी को वो मतलब रद्द करनी पड़ी परीक्षा।
बिल्कुल सर।
लोक सेवा आयोग का नाम लीक सेवा आयोग पड़ गया। लोगों ने मजाक में बिहार लोक सेवा आयोग को बिहार लीक सेवा आयोग कहना शुरू कर दिया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद देखिए पिछले साल ही बीएसएससी की परीक्षा हुई, जो कर्मचारी चयन आयोग वाली परीक्षा, उसका फिर ये हो गया, उसका पेपर लीक हुआ, फिर उसकी परीक्षा रद्द हुई।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब इस साल आरआईएससी एक अक्टूबर को सिपाहियों की भर्ती वाली परीक्षा थी, जो आपने कहा इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे रिक्तियां थी, सिपाहियों की भर्ती वाली परीक्षा, उसके प्रश्न पत्र वायरल हो गए।
हम्म। हम्म।
और जो सिपाही चयन परिषद के जो चेयरमैन हैं संजीव सिंघल सर, पहले तो उन्होंने लंबी लंबी बातें की कि नहीं, हाँ बिल्कुल सुचारू रूप से परीक्षा हुई है, हमारा बिल्कुल सही है, कदाचार मुक्त है, ये वो।
बिल्कुल कि नहीं हुआ है, कदाचार मुक्त है,
लेकिन बाद में जब इतने सबूत इकट्ठा हो गए कि नहीं उसमें धांधली हुई है, वायरल हुआ है पत्र, तो उसको भी रद्द करना पड़ा दो अक्टूबर को।
हम्म।
अब देखिए, अब, अब दरोगा का देख लीजिए, अब दरोगा का देखिए, परसों यानी सत्रह दिसंबर को दरोगा की परीक्षा हुई थी, पुलिस अवर निरीक्षक जिसको कहते हैं, उसमें बारह सौ पचहत्तर रिक्तियां हैं और बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग उसकी परीक्षा लेता है, जिसके चेयरमैन KS diwedi सर हैं, खुद पूर्व आईपीएस हैं, रिटायर्ड डीजीपी हैं जी।
दरोगा का क्या है सर? हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल।
और वो जो परीक्षा हुई तो उसमें देखिए, पहले तो शुरू में लगा कि परीक्षा में सब कुछ ठीक ठाक हो गया, लेकिन उसके बाद एक खबर तो मधुबनी से आई।
हम्म।
मधुबनी में पंडौल में एक आरएन कॉलेज पर सेंटर था।
बिल्कुल।
अब वहां पर क्या हुआ कि कोई रितु कुमारी नाम की लड़की है, वो पहुंच गई मोबाइल लेकर।
हम्म।
अब बताइए कैसी जांच पड़ताल है कि कोई लड़की मोबाइल लेकर पहुंच रही है।
कल लखीसराय में भी छापा पड़ा सर।
जी, उस पर मैं आ रहा हूँ। अब देखिए रितु कुमारी मोबाइल लेके पहुंच गई और देखिए संयोग देखिए कि उसी समय जमर भी खराब हो गया। ये भी अद्भुत संयोग देखने को मिला कि वो मोबाइल लेके पहुंची है जब जमर खराब हो गया है।
हम्म।
बाहर में जो उसका पति बैठा हुआ है, कोई संजीव कुमार नाम है, वो उसको प्रश्न पत्र हल करवा रहा है। उसके बाद जब शिकायत पहुंची, वहां के एसडीओ आए, तब रितु कुमारी और संजीव कुमार को गिरफ्तार किया गया, उनसे पूछताछ हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हिरासत में लिया।
अब पता नहीं वहां क्या मामला आएगा।
हम्म।
उसके बाद आपने लखीसराय की बात की, कल लखीसराय की मैं प्रेस विज्ञप्ति देख रहा था लखीसराय पुलिस की, संयोग से मैं खुद लखीसराय के एसपी रह चुका हूँ।
हम्म।
अब लखीसराय पुलिस कह रही है कि वहाँ पुलिस को सूचना मिली कि एक विद्यापीठ चौक है, विद्यापीठ चौक के पास कोई रुक्मिणी होटल है, उस रुक्मिणी होटल में सॉल्वर गैंग के लोग ठहरे हुए हैं।
हम्म।
फिर पुलिस ने वहां पर छापेमारी की, तो आजकल तो सब कुछ हाईटेक हो गया है, तो सात आठ वॉकी टॉकी जो कहते हैं वॉकी टॉकी बरामद हुए, उसके बाद ब्लूटूथ वगैरह बरामद हुआ, ये चार्जर वो पिन, मतलब पूरा जो आधुनिकता से लैस जो ये गैंग था।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
और फिर कुछ सवाल, कुछ प्रश्न पत्र और फिर उनके उत्तर हुए।
हम्म।
तो अब ये सॉल्वर गैंग तो बिना प्रश्न पत्र लीक हुए आप सॉल्व क्या कीजिएगा?
हम्म।
तो यदि सॉल्वर गैंग एक्टिव है इसका मतलब कि उसके पास कहीं ना कहीं से प्रश्न पत्र भी पहुंच चुका है, क्योंकि हवा में तो आप कोई प्रश्न सॉल्व कीजिएगा नहीं।
हम्म।
तो अब देखिए इतनी ज्यादा इसमें आ गई है और मतलब अब 1275 है, लड़के लड़कियां इतने साल से मतलब उसकी ये करते हैं, तैयारी करते हैं।
सर बारह सौ पचहत्तर पद हैं, छह लाख इकसठ हजार सर, छह लाख इकसठ हजार फॉर्म आया है सर, और इतने भारी कंपटीशन में इतनी सी रिक्तियां हैं और उसके बावजूद भी इतना पेपर लीक होना, इतना सेटिंग होना, छात्र तो यहाँ तक आरोप लगा रहे हैं कि जहां भी सेंटर था वहां के होटलों में लोग रात भर स्टूडेंट को रटवाए हैं और उसके बाद सुबह एग्जाम दिया गया है।
पांच लाख इकसठ हजार लोगों ने, बताइए बताइए बताइए। बिल्कुल। नहीं नहीं, कुछ भी मुमकिन है। देखिए अब तो बिहार में कुछ भी मुमकिन है। जो मुख्यमंत्री हैं पलटू राम, उनको मतलब ही नहीं है, वो अपना प्रधानमंत्री का चेहरा ही बनने के लिए उसी कवायद में लगे हुए हैं।
हम्म।
अभी भी दिल्ली बैठे हुए हैं, सबको कन्विंस कर रहे हैं कि भाई मुझे प्रधानमंत्री का चेहरा बना दीजिए।
हम्म।
एक प्रदेश संभाल नहीं रहा लेकिन देश ही संभाल लेंगे।
हम्म।
और अब मैं क्या कहूँ, ये जो पुलिस अवर सेवा आयोग है उसके चेयरमैन KS diwedi सर हैं, मुझसे सीनियर हैं, लेकिन अब मैं क्या कहूँ, वो एक विवादित पदाधिकारी है।
वो भी कह रहे हैं कि कदाचार मुक्त हो गया है,
मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हाँ बता रहा हूँ, मैं दर्शकों को याद दिलाता हूँ, उन्नीस सौ नवासी में जब वो भागलपुर के एसपी हुआ करते थे तो भागलपुर में बहुत खूनी दंगे हुए थे और उस समय प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, वो आए थे भागलपुर, उन्होंने
विवादित है सर, कैसे? हम्म। हम्म। हम्म।
एक लाख छात्रों को ऑफिसर एकेडमी दे रहा है एसएससी जीडी की पूरी तैयारी फ्री, कंप्लीटली फ्री साथियों। छह हजार रुपए का कोर्स यानी एक लाख बच्चों के लिए साठ करोड़ का स्कॉलरशिप पूरे भारत के बच्चों के लिए ऑफिसर एकेडमी दे रहा है पूरी तरह से फ्री। इस पेड कोर्स के अंदर में आपको लाइव क्लास मिलेगा, लाइव छूट जाएगा तो रिकॉर्डेड मिलेगा, नोट मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, सब कुछ उपलब्ध है और पूरा का पूरा फ्री। छह हजार रुपए की जगह पे जीरो हो जाएगा। कोड लगाना है टीओए वन हंड्रेड और पूरा का पूरा कोर्स फ्री पढ़िए और सिलेक्शन लीजिए। अभी कभी प्ले स्टोर को खोलिए, ऑफिसर एकेडमी ऐप को डाउनलोड कीजिए और क्लासेस करना शुरू कीजिए, वो भी पूर्णतः निःशुल्क।
भागलपुर सर्किट हाउस में मीटिंग की।
हम्म।
मुख्यमंत्री बिहार के सत्येंद्र नारायण सिंह थे।
हम्म।
तो प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने मुख्यमंत्री से कहा कि मैं जहां भी जा रहा हूं दंगा पीड़ितों से मुझे बस एसपी की शिकायत मिल रही है, आप एसपी को तुरंत बदलिए। और फिर प्रधानमंत्री के आदेश पर KS diwedi को भागलपुर के एसपी पद से हटाया गया था। उन्नीस सौ नवासी के दंगों की बात है।
हम्म।
और ये बात मैंने सत्येंद्र नारायण सिंह की आत्मकथा में पढ़ी है। तो
और वो अभी शिक्षा जगत के मतलब बोल सकते हैं कि बीपीएसएससी के अध्यक्ष बने हैं।
आप बता, वही अध्यक्ष बने हुए हैं। अब मैं क्या कहूँ इसको, बिहार इसके पहले सिपाही वाले बोर्ड के अध्यक्ष थे, तो अब पलटू राम कितने कर...
हम्म। और उसमें भी देखा जा रहा था कि पेपर लीक हो रहे थे।
वही मैं कह रहा हूँ ना, अब ऐसे ऐसे विवादित अधिकारियों को छाछठ के पलटू राम ने ऊंची ऊंची कुर्सियों पर विराजमान कर दिया है और ये लोग लड़के लड़कियों के करियर के साथ मतलब खिलवाड़ कर रहे हैं।
हम्म।
ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। मैं आपके चैनल से यही मांग करता हूँ।
सर क्या कुछ होना चाहिए? पेपर पेपर लीक हो गया है सर, आप भी जान रहे हैं, छात्र भी आरोप लगा रहे हैं बार बार। एग्जाम को कैंसिल कर देना चाहिए या अभी तक जांच की प्रक्रिया चालू रहनी चाहिए?
नहीं नहीं, कैंसिल तो करना ही चाहिए। अब क्या, हर हाल में कैंसिल होना चाहिए।
हर हाल में कैंसिल होना चाहिए।
अब क्या बचा?
हाँ।
यदि मान लीजिए एक भी एक भी केंद्र से लीक हो गया पेपर तो पूरी परीक्षा आपकी प्रदूषित हो गई।
हम्म।
सर खत्म करना चाहिए।
हाँ, उसको खत्म करनी चाहिए।
सड़सठवीं बीपीएससी की जो परीक्षा रद्द हुई थी इसमें तो एक ही केंद्र से ना लीक हुआ था, आरा आरा का कोई केंद्र था।
बिल्कुल बिल्कुल। सर जब मोबाइल ले जाना अलाउड नहीं था, जैमर लगा हुआ था, आप क्वेश्चन प्रश्न पत्र बाहर आने नहीं दे रहे हैं, एग्जाम के बाद भी आप प्रश्न पत्र भी समेट ले रहे हैं, ओएमआर नहीं दे रहे हैं, तो फिर बाहर प्रश्न एक भी आया तो कैसे आ सकता है?
वही तो हम सवाल कर रहे हैं कि एक भी आया तो कैसे आ रहा है?
हम्म।
और लोग कह रहे हैं जो लड़के लड़कियां देके निकल रहे हैं कि हाँ हाँ यही सवाल पूछे गए थे, वो भी उसकी पुष्टि कर रहे हैं। मतलब ऐसा भी नहीं कि जो प्रश्न पत्र वायरल हो रहा है वो फेक है, वो जेन्युइन है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब क्या बचा?
आंसर की लिखा हुआ सौ क्वेश्चन का सर आंसर लिखा हुआ भी वायरल हो रहा है।
तो अब क्या बचा? कहते हैं ना कि दाल में कुछ काला है, यहाँ तो पूरी दाल काली है, पूरी दाल काली है।
पूरी दाल का लिए
अब तो रद्द कीजिए। अगर रद्द अगर रद्द नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा?
एग्जाम को रद्द करना चाहिए।
वही होगा कि लोग न्यायालय में जाएंगे, फिर जब न्यायालय की फटकार लगेगी, न्यायालय का चाबुक चलेगा, तब रद्द करनी होगी परीक्षा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आपका भी।
चलिए, बाकी आप देख रहे थे अमिताभ सर का साफ कहना है कि KS द्विवेदी जी जो हमारे अध्यक्ष हैं कहीं ना कहीं विवादित रहे हैं और शुरुआत से उन पर कुछ ना कुछ आरोप लगते आ रहे हैं, और जिस तरह से सर कह रहे हैं कि इसको तुरंत ही कैंसिल कर देना चाहिए, अगर तुरंत कैंसिल नहीं होता है तो छात्र कोर्ट में जाएंगे और वहां से जब कोर्ट की फटकार लगेगी तो मजबूरन कैंसिल करना पड़ेगा। बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस पूरे वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। आप देख रहे थे KABIL News। जय हिंद।